नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आप epson printer मॉडल 380 का driver download करना चाहते हैं तो आप epson printer मॉडल 380 का driver कैसे download करेंगे। driver को download करने का कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूं। आप मेरे साथ वीडियो के कंप्लीट प्रोसेस पर बने रहिए ताकि बेहतर तरीके से आपकी समझ में आए और आप बेहतर तरीके से जो है driver को download कर सकें। दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, यहाँ पर हमें epson printer 380 मॉडल के लिए टाइप करना होगा और मैं यहाँ पर epson printer मॉडल 380 के लिए टाइप कर देता हूँ। यहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउज़र आपको ओपन करना होगा। यहाँ पर आप टाइप करेंगे तो आपके सामने एक इस तरीके का यूज़र इंटरफेस, एक इस तरह की विंडो आपके सामने ओपन होगी। आप किसी भी एक साइट पर जब क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे किस तरीके से जो है आप driver को download कर सकते हैं। आप हमारे साथ वीडियो के कंप्लीट प्रोसेस पर बने रहिए ताकि बेहतर तरीके से आपकी समझ में आए और आप बेहतर तरीके से जो है driver को download कर सकें। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं epson printer मॉडल है और ये epson printer मॉडल का नेम है और ये यहाँ पर नीचे ऑपरेटिंग सिस्टम दिया गया है। इन इन ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आपका जो है सपोर्ट करेगा आपका driver. Window 10, window 8, window 7, window Vista, window HP, इन्हीं के साथ ये driver जो है सपोर्ट करेगा। और ये यहाँ पर driver को download करने के लिए ऑप्शन दिए गए हैं। जब आप किसी एक ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका driver सक्सेसफुली download होना शुरू हो जाएगा। चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं किस तरीके से जो है हम driver को download कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से ये सब हटा देता हूँ और आपको driver download करने का प्रोसेस बता देता हूँ। हम यहाँ किसी एक driver पर क्लिक करेंगे। चलिए मैं यहाँ इस पर क्लिक कर लेता हूँ और जब मैंने यहाँ इस driver के लिए क्लिक किया तो आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर driver download होना शुरू हो चुका है। जो प्रोसेस है driver को download होने का वो शुरू हो चुका है। और अब मैं यहाँ पर आपको और भी किसी वेबसाइट पर विजिट करके दिखा देता हूँ कि किसी और अगर हम वेबसाइट पर विजिट करें तो हम वहाँ कैसे download कर सकते हैं अपने driver को। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने इस एक और वेबसाइट पर यहाँ विजिट किया है और यहाँ पर इस तरीके का यूज़र इंटरफेस हमें देखने के लिए मिलेगा। और जब हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर हमें इस तरीके का वही सब देखने के लिए मिलेगा जो पहले देखने के लिए मिला था। यहाँ पर ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, इस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ यहाँ पर driver काम करेगा और इस ग्रीन स्क्रीन पर आप क्लिक करेंगे, जो डाउनलोड का ऑप्शन लिखा हुआ है, तो आपका driver सक्सेसफुली डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ये आपको अगले पेज पर रिडायरेक्ट कर देगा और जब यहाँ से आप डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका driver जो है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। चलिए मैं यहाँ डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। मैंने डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी स्क्रीन पर। तो आप इस तरीके से जो है driver को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, driver को डाउनलोड करने का प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन किया है अच्छे तरीके से। इसके अलावा अगर आप मेरे न्यू चैनल पर विजिट करना चाहते हैं तो विजिट कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप शेयर बाज़ार में इंटरेस्टेड हैं तो अकाउंट ओपन कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हंड्रेड परसेंट आपका अकाउंट फ्री ओपन हो जाएगा, कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा। इसके अलावा आप मुझे सोशल मीडिया पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है, कोई सवाल है, तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आपको वीडियो भी अच्छा लगा होगा। वीडियो के कंप्लीट प्रोसेस में आप अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार, धन्यवाद।